आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन कह रहा है calculate the heat produced when 80,000 coulombs of charge is transferred in half an hour to a potential difference of 40 volt. तो यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है वो है 40 वोल्ट का। जो चार्ज अपन को दे रखा है, नेट चार्ज जो ट्रांसफर कराया अपन ने, वो है 80,000 coulombs, और जो टाइम दे रखा है अपन को वो दे रखा है हाफ एन आवर यानी 30 मिनट्स। ठीक है, अब यहाँ पे अपन को हीट निकालनी है। तो एक चीज अपन को पता है कि जो हीट होता है उसे अपन लिख सकते हैं पावर इनटू टाइम। और पावर क्या होता है करंट इलेक्ट्रिसिटी में? पावर होता है वी आई, वी आई जो होता है वो पावर होता है, तो वी आई इंटू टी, ये क्या हो गया, हीट जनरेट हो गया। अब अपन एक चीज अपन को पता है कि जो करंट होता है उसको चार्ज के टर्म्स में कैसे लिख सकते हैं। जो करंट होता है वो होता है rate of charge, rate of flowing of charge per unit time. तो ये हो गया चार्ज डिवाइडेड बाय टाइम। तो अपन इसको आई को लिख सकते हैं V as it is, I को लिख सकते हैं Q by T into T. तो ये टी से टी कैंसिल आउट आएगा, हो जाएगा। तो जो हीट जनरेटेड आई है अपनी वो है potential difference into total charge. तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस है 40 वोल्ट का और जो टोटल चार्ज है वो है 80,000 कूलम। ठीक है, तो यहाँ से जो हीट निकल के आएगी वो आएगी 3200000 और ये होगा जूल्स में। तो ये अपना हीट जनरेटेड होगा, ये अपना आंसर हो गया। I hope understood, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।